हेलो गाइस, मेरा नाम है Rahul और welcome back to my channel. तो अब हम इस वीडियो में वही टॉपिक कवर करेंगे जो हमने पिछले वीडियो में छोड़ दिए थे। तो अगर आप डायरेक्टली इस वीडियो पे आए हो तो आप प्लीज़ पिछली वाली वीडियो ज़रूर देखिए जो कि पार्ट वन थी। अगर आपको लिंक चाहिए मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा या फिर आप डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर सकते हो, तो आप वहाँ से सीधा हमारे फर्स्ट पार्ट पे जा सकते हो। वहाँ पे हमने बहुत सारी सेटिंग्स की है जो कि इंस्टॉलेशन के वक्त लगती है, और मेन मतलब यहाँ पे जो जनरल सेटिंग्स है वो भी हमने उस पार्ट में की हुई है, तो आप वहाँ पे जाके ये सेटिंग्स देख सकते हो। तो अभी हम इस वीडियो से हम टाइटल्स एंड मेटा सेटिंग्स करने वाले हैं और बाकी के जो ये सेटिंग्स है वो हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। तो अभी फर्स्ट सेटिंग्स है जो कि ग्लोबल मेटा। ओके, आपने एक चीज़ गौर ज़रूर की होगी कि यहाँ पे इतने ऑप्शंस है, बहुत सारे ऑप्शंस है, बट ये सारे ऑप्शंस योस्ट में प्रेजेंट नहीं थे। I don't know कि वो अपने आप ऑटोमेटिकली हो रहे थे या फिर नहीं हो रहे थे, बट यहाँ पे Rank Math हम वो हमको वो प्रोवाइड कर रहा है तो अच्छी बात है। तो यही वजह थी कि मैं योस्ट से Rank Math में शिफ्ट हो रहा हूँ। तो अभी तो हम सब इसका सेटिंग्स वगैरह सब करेंगे और फिर देखते हैं थोड़े दिनों बाद कि इसका SEO कैसे वर्क करता है, रैंकिंग बढ़ती है या फिर जितनी है उससे भी डिक्रीज़ होती है, तो देखते हैं। तो अभी हम SEO titles and meta settings कर रहे हैं, जिसमें कि फर्स्ट हमारा सेटिंग है वो है ग्लोबल मेटा। तो इसे हम देखते हैं। पहला है रोबोट्स मेटा। ओके, हमें इसे इंडेक्स करना है, तो ये जो सब ऑप्शन है मैं नहीं सिलेक्ट करूँगा कोई भी, हम इसे डिफ़ॉल्ट रखेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करते हैं, एडवांस रोबोट मेटा, इसे भी हम डिफ़ॉल्ट ही रख देते हैं जो कि ऑलरेडी है values. Okay, no index empty category and tag archives. Okay, इसे ऑन रख देंगे जो कि डिफ़ॉल्ट है। हमें क्या चाहिए, जो भी कैटेगरीज में पोस्ट या फिर कंटेंट नहीं है उसे हमें इंडेक्स नहीं करना है, तो हम इसे सिंपली ऑन रख देते हैं। ये हमने पिछली वीडियो में देखा था, वहाँ से हमने ऑन इसे कर दिया था। तो हम नीचे आते हैं, अभी है space separator character. Separator character मतलब जो कि ये बीच में वैल्यू आ रही है, इसे हम कहते हैं सेपरेटर कैरेक्टर। अभी अगर आप फर्स्टली कर रहे होंगे और आप और ये आपका फर्स्ट SEO plugin है, इससे पहले आपने योस्ट नहीं इंस्टॉल किया होगा, तो I think आपको ये सेपरेटर मिलेगा फर्स्टली, क्योंकि अभी मैंने क्या किया है, मैंने योस्ट को, मेरे योस्ट का पूरा डेटा था वो मैंने Rank Math में अपलोड कर दिया है, इसीलिए ये डिफ़ॉल्ट ये सेपरेटर आ चुका है, क्योंकि ये सेपरेटर मैंने योस्ट में सिलेक्ट करके रखा था। तो अगर आप डायरेक्टली आ रहे हो तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप यही सेपरेटर रखो, क्योंकि ये अच्छा दिखता है।
और ये प्रॉपरली दिखता है कि ये सेपरेटर है। यहाँ पे हमारा वेबसाइट का नाम है और यहाँ पे जो कि पेज टाइटल या फिर पोस्ट टाइटल जो है वो यहाँ पे डिस्प्ले होगा। ओके, और उसके बाद है कैपिटलाइज टाइटल, हाँ हम इसे ज़रूर ऑन करेंगे। ओके, ये क्या करता है, अगर मेरा ये पोस्ट पी, पोस्ट में का पी कैपिटल है और टाइटल में का टी जो फर्स्ट लेटर है वो स्मॉल है, तो ये ऑप्शन क्या करेगा, जितने भी फर्स्ट लेटर है हमारे हर वर्ड के उसे कैपिटलाइज कर देगा। मतलब अगर ये स्मॉल होता तो इसे ये ऑप्शन कैपिटल कर देगा, या अगर ये स्मॉल है तो इसे ये ऑप्शन कैपिटल कर देगा। मतलब हर सेंटेंस में के जो वर्ड्स है उनमें जो फर्स्ट वर्ड है उनको वो कैपिटलाइज कर देगा। ओके, ओपन ग्राफ थंबनेल, इसमें ये इमेज ऑलरेडी एडेड है तो हम ऐसे कि जैसा है हम वैसे ही कर देंगे। ये ट्विटर कार्ड टाइप है, ट्विटर का ये अभी तक मुझे भी नहीं पता, ये हम देखेंगे फ्यूचर में, अगर हमें यूज़ पड़ रहा है इसका तो हम इसे ज़रूर यूज़ करेंगे। तो अभी हम करते हैं सेव चेंजेस अगेन। ओके, तो global setting, global meta settings तो हो गई हमारी। अभी हम जाते हैं लोकल एसईओ में, तो मैं क्लिक करता हूँ लोकल एसईओ और यहाँ पे आया है पर्सन और कंपनी। मैं पर्सन हूँ तो मैं पर्सन पे क्लिक करूँगा। नेम क्या है कंपनी का और पर्सन का, मेरा नाम मैंने यहाँ पे डाला हुआ है, वो ऑलरेडी डिफ़ॉल्टली उन्होंने फेच किया हुआ है। वेबसाइट का लोगो वो भी हमने पिछली बार सेटिंग्स जो की थी उसमें हमने डाला हुआ था, वही यहाँ पे है। वेबसाइट का यूआरएल क्या है और यह यूआरएल भी यहाँ पे डायरेक्टली फेच हुआ है। तो यहाँ पे हमने कुछ चेंज नहीं किया है, तो सीधा हम आ जाएंगे सोशल मेटा पर। ओके, अगर आपको पिछली वीडियो में पता पता होगा कि हमने वहाँ पे हमारा वेबसाइट का डिटेल्स ले रहे थे, तो तभी हमने क्या किया था, मैंने पर्सन पे सिलेक्ट कर दिया था। अगर आप कोई भी स्मॉल वेबसाइट पे सिलेक्ट करते हो या फिर स्मॉल बिजनेस पे सिलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आपको और भी ऑप्शंस दिखाई दे सकते हैं, तो ये बात आप ध्यान में रखिए। तो ठीक है, अभी के लिए हम जाते हैं सोशल मेटा पे, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ओके, तो यहाँ पे फेसबुक पेज का यूआरएल हम डाल सकते हैं, यहाँ पे हम फेसबुक प्रोफाइल आईडी डाल सकते हैं। आई थिंक यहाँ पे हम फेसबुक का आईडी डाल सकते हैं। फेसबुक का ऐप हमारे नहीं है तो हम इसे नहीं डालेंगे कुछ भी, तो हम ट्राई करके देख लेते हैं। यहाँ पे मेरे सोशल आइकन्स के लिस्ट है, तो ये मैं कॉपी करूँगा यहाँ से और यहाँ पे पेस्ट करते हैं। उसके बाद इंस्टाग्राम को कॉपी करते हैं। आई थिंक इंस्टाग्राम है इसमें। ओके, ट्विटर है यहाँ पे, देखिए ट्विटर। उसके बाद गूगल प्लेसेस, फ्लिकर, रेडिट भी है, लिंक्डइन है। ओके, इंस्टाग्राम है, इंस्टाग्राम का डाल दिया हमने। लिंक्डइन का भी कॉपी कर देते हैं। लिंक्डइन का डाल दिया। यूट्यूब चैनल का भी है तो मैं भी इसे कॉपी करके यहाँ पे डाल दूँगा। ओके, तो अगर ट्विटर का भी डालना चाहते हैं हम इधर से कॉपी करेंगे और ऊपर स्क्रॉल करके यहाँ पे जो ट्विटर का यूआरएल है वहाँ पे ट्विटर का यूआरएल डाल देंगे और यहाँ से ये कॉपी करके यूज़र नेम डाल देंगे। एक्चुअली मेरा यूज़र नेम Rahul Wayde है, रा वाइडे है, तो यही डाल दूंगा। ओके, तो अभी हम नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है, टम्बलर है, साउंड क्लाउड है, पिंटरेस्ट भी है। अगर आपकी प्रोफाइल इन सब में है तो आप यहाँ पे डाल के इसे सेव चेंजेस इजीली कर सकते हो। तो मैं इसे सेव चेंजेस कर दूंगा। ओके, तो अभी हम नेक्स्ट सेटिंग्स के पर चलते हैं, वो की है home page. Okay, home page को डायरेक्टली ऐसा आ रहा है, तो अगर हम यहाँ से एडिट पेज कर देंगे तो हम डायरेक्टली होम पेज पे चले जाएंगे और वहाँ से एडिट कर देंगे। तो अभी हमें ये नहीं चाहिए, ये हम बाद में देखेंगे। तो अभी हम जाते हैं सीधा पोस्ट फॉर्मेट्स पे। ओके, तो पोस्ट फॉर्मेट के लिए हमें कैसा चाहिए, देखिए यहाँ पे अगर आपका पोस्ट फॉर्मेट हुआ, सपोज प्रोजेक्ट्स है तो यहाँ पे आएगा प्रोजेक्ट्स, जो कि एग्जाम्पल टर्म, जो कि आपका कोई भी टर्म होगा। तो मेरे इसमें सपोज मान लीजिए कि प्रोजेक्ट्स है तो यहाँ पे आएगा प्रोजेक्ट्स, और जो यहाँ पे आएगा Rahul Wayde, जो कि आपका कोई भी साइट नेम होगा वो। अगर आपको इसे चेंज करना हुआ तो आप सीधा इसे क्लिक करेंगे और यहाँ से आप इजीली ऐड कर सकते हैं। साइट टाइटल चाहिए, साइट डिस्क्रिप्शन, आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं, but I will suggest you कि जो डिफ़ॉल्ट है उसे ही रख दीजिए। ओके, उसके बाद है पोस्ट आर्काइव्स डिस्क्रिप्शन, यहाँ पे एक्सपर्ट है, एक्सर्ट है सॉरी, तो यहाँ पे जो है वो वैसे ही रखेंगे हम उसे एक्सर्ट। अगर आपके इसमें ये सेटिंग्स नहीं आ रहे, यहाँ पे एक्सर्ट डिफ़ॉल्टली लिखा हुआ नहीं आ रहा है, तो आप उसे यहाँ से क्लिक करके यहाँ से सॉरी यहाँ से आप सीधा डाल सकते हैं। मे बी अगर मैंने योस्ट का SEO डेटा इंपोर्ट किया है उस वजह से यहाँ पे आ रहा हो, मुझे नहीं पता। अगर नहीं आ रहा है तो आप इजीली सिंपली यहाँ से क्लिक करके आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। तो अभी हम नीचे और स्क्रॉल करते हैं, फॉर्मेट आर्काइव्स रोबोट्स मेटा, तो इसे कस्टम है तो हम इसे वैसे रख देते हैं। और यहाँ पे दिया हुआ है नो इंडेक्स, आई थिंक पता नहीं मुझे भी ये क्या है, तो हम इसे अभी के लिए डिफ़ॉल्ट रख देते हैं। आई थिंक ये robot meta such as no follow, no archives etcetera for format archives, otherwise the default meta will be used as set as global meta tab. Okay, तो जो ये है इसे हम डिफ़ॉल्ट कर देते हैं। Okay, and I will click on save changes.
ओके, तो अभी नेक्स्ट सेटिंग्स है जो कि ऑथर्स, हम उस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे ऑथर्स आर्काइव्स है जिसे पहले से ही एनेबल किया हुआ है, तो हम इसे एनेबल ही रहने देंगे। और ऑथर का जो यू आर यू आर एल है, अगर उसमें आपको ऑथर चाहिए तो देखिए आप यहाँ से इजीली वो ऑथर आपको मिल सकता है। अगर आपको कोई और डालना हो, सपोज मैंने ये डाल दिया तो यूजर्स, तो जो कि ऑथर की यूआरएल है उसमें वो आ जाएगा। हम इसे डिफ़ॉल्टली जैसा है वैसा ही रख देंगे और देखते हैं नीचे के अदर ऑप्शंस। अभी ऑथर के रोबोट्स मेटा, हम इसे डिफ़ॉल्ट जैसा है वैसा ही रख देंगे। ओके, अभी ऑथर्स आर्काइव टाइटल, ऑथर का आर्काइव टाइटल कैसा आना चाहिए, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, आ, मेरे जो कि ऑथर का नाम होगा वो यहाँ पे इजीली आ जाएगा। फर्स्ट पे ऑथर एट, ये कौन सी वेबसाइट है उस पे आ जाएगा। ओके, हालांकि हम आई थिंक ऑथर को इंडेक्स नहीं कर रहे हैं और नहीं करेंगे आई थिंक, तो अगर आगे कोई सेटिंग्स आती है जिसमें हमें पता चलता है कि हम ऑथर को इंडेक्स नहीं कर सकते, देखिए यहाँ पे एक्चुअली दिया हुआ है कि नो इंडेक्स, तो हम सिर्फ इसे डायरेक्टली सेव चेंजेस करेंगे क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी नो इंडेक्स दिया हुआ है। तो आई होप कि मैं राइटली कर रहा हूँ, तो सेव चेंजेस करेंगे इसको। ओके, देन यहाँ पे है मिसलिनियस पेजेस जो कि डेट आर्काइव्स है। ओके, मुझे डेट आर्काइव्स को इंडेक्स नहीं करना है तो मैं इसे सीधा डिसेबल कर दूंगा यहाँ से। Okay okay page not found. Okay, उसके बाद है search result title. Search result का टाइटल कैसा आना चाहिए, यू सर्च फॉर, ओके ये अच्छा है, ये जैसा है वैसे ही हम रख देंगे। उसके बाद पेज नॉट फाउंड का टाइटल, अगर आपको चाहिए कि आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी डालना है, आप कुछ भी कर सकते हैं, यहाँ से सिर्फ सिलेक्ट करना है और आपको इसमें से कोई भी अगर आपको पोस्ट एक्सर्ट डालना है, डेट डालना है तो आप यहाँ से सीधा डाल सकते हो। अभी ये डिफ़ॉल्ट है और ये अच्छा भी लग रहा है तो हम इसे ऐसे ही रख देंगे। ओके, तो नो इंडेक्स सर्च रिजल्ट, हाँ हमें सर्च रिजल्ट को इंडेक्स नहीं करना है तो हम इसे सीधा ऑन रख देंगे। No index paginated pages, yes हमें इंडेक्स नहीं करना है, हम इसे भी ऑन रख देंगे। आर्काइव्स के सब पेजेस, अगर आपको इसको भी इंडेक्स नहीं करवाना है हम इसे भी ऑन रख देंगे। और no index password protected pages, हाँ हमें जिसको पासवर्ड है उसको भी हमें इंडेक्स नहीं करना है तो हम इसे सबको ऑन रख देंगे और सेव चेंजेस कर देंगे। अभी ऐसा नहीं है कि आप यही सेटिंग्स फॉलो करो, ठीक है। अगर आपको कोई और सेटिंग्स करनी है, जैसे आपको चाहिए कि आपके सब पेजेस भी इंडेक्स हो जाए आर्काइव्स के, तो आप इसे ऑफ करके आप कुछ भी कर सकते हो, या फिर आप इसे ऑन ही रहने दो और सेव चेंजेस, ठीक है। ये पूरा आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो अभी हम स्क्रॉल करते हैं और नीचे पोस्ट टाइप्स पे जाते हैं। यहाँ पे है पोस्ट, तो हम इसे क्लिक करेंगे।
ओके, सिंगल पोस्ट टाइटल, तो ये टाइटल ऐसा डिस्प्ले होगा जो कि पोस्ट का नेम और उसके बाद आएगा साइट टाइटल। अभी ये जो टाइटल है वो मेरे वेबसाइट का नाम है, वही टाइटल आ रहा है। अगर आपको टाइटल यहाँ पे चेंज करना है या फिर सेपरेटर, देखिए हमने जो सेपरेटर का टैग वहाँ पे पिछले सेटिंग्स में किया था वही यहाँ पे डायरेक्टली आ रहा है सेपरेटर। ओके, तो हम इसे ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद है सिंगल पोस्ट डिस्क्रिप्शन। अगर डिस्क्रिप्शन में आपका एक्सर्ट नहीं आ रहा है तो आप यहाँ से क्लिक करके डाल सकते हैं, या फिर अगर आपको ये टाइटल में कुछ अलग दिखा रहा है तो आप सीधा यहाँ से क्लिक करके जैसा आपको टाइटल डिज़ाइन चाहिए आप वैसा कर सकते हो। मे बी ये मेरा योस्ट से पूरा डेटा जो इंपोर्ट किया है उससे आ रहा हो, ठीक है। तो आप, आपको जैसा चाहिए आप यहाँ से सिर्फ क्लिक करना है और आपको सिर्फ ऐड करते जाना है, ठीक है। तो अभी हम नीचे आते हैं, स्कीमा टाइप हमने वहाँ पे सिलेक्ट किया था स्कीमा टाइप पोस्ट के लिए जो कि पिछली वीडियो में किया था। ओके, तो यहाँ से हम आर्टिकल ही रख देंगे उसे। उसके बाद यहाँ पे हेडलाइंस है, SEO टाइटल, इसे हम ऐसे ही रख देंगे जो कि है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन, SEO डिस्क्रिप्शन, इसको भी वैसे ही रख देंगे। उसके बाद आर्टिकल टाइप, आर्टिकल टाइप हमें ब्लॉग पोस्ट रखना है पोस्ट के लिए क्योंकि वो स्टैटिक नहीं है, ठीक है। उसके बाद है पोस्ट रोबोट मेटा, इसे कस्टम पे रखा हुआ है और यहाँ पे देखिए कोई भी चेक नहीं है, मतलब ये सब इंडेक्स होने वाला है। उसके बाद लिंक सजेशन है, उसे ऑन रखा है। ओके, लिंक टाइटल्स, ओके, ये आई थिंक मे बी ये एडवांस फीचर्स होंगे, तो देखते हैं अगर ये बाद में कभी हमें यूज़ हुआ तो मैं इसके बारे में आपको ज़रूर बताऊंगा। तो अभी के लिए हम सीधा कर देते हैं सेव चेंजेस। ओके, यहाँ पे एक ऑप्शन भी था बल्क एडिटिंग के लिए, अगर आपको डिसेबल करना है आप यहाँ से डिसेबल भी कर सकते हो इजीली। तो हम जाते हैं अभी नेक्स्ट ऑप्शन पे जो कि पेजेस है। ओके, पेजेस के लिए भी सेम प्रोसीजर है। अभी देखिए यहाँ पे कैसा आ रहा है कि पेज टाइटल पेज 2 ऑफ 4, अभी मुझे ये नहीं चाहिए तो मैं सीधा क्या कर दूंगा, ये जो पेज का टैग है उसे निकाल दूंगा और सिंपली ऐसा रखूंगा जो कि पेज नेम आएगा और उसके बाद आएगा सीधा हमारे साइट का टाइटल। ओके, जो डिस्क्रिप्शन है उसमें आएगा एक्सपर्ट, एक्सर्ट, सॉरी इसमें बोलने में बहुत कंफ्यूजन होता है। ओके, तो स्कीमा टाइप इसका है सर्विसेज, जो कि हमने पिछले वीडियो में देखा था, स्कीमा टाइप में हमने ये सेट किया हुआ था। तो उसके बाद हम नीचे आते हैं, ये SEO टाइटल, अगर आपके इसमें ये नहीं है आप सीधा इसमें क्लिक करके आप कर सकते हो। ओके, तो नीचे स्क्रॉल करते हैं और ये कस्टम है, ये इंडेक्स हो रहा है, सेम ऑप्शन है जो कि हमें पोस्ट में दिखे थे। ओके, हम इसे वैसे के वैसे रखेंगे सब और इसे कर देंगे सेव चेंजेस।
ओके, उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है अटैचमेंट। ओके, अटैचमेंट के लिए भी मुझे ये पेजेस जो सेक्शन है वो नहीं चाहिए, मैं इसे टैग को रिमूव कर दूंगा। और ठीक है, अभी ये कुछ अच्छा दिख रहा है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन है, उसके बाद स्कीमा टाइप, स्कीमा टाइप हमने नहीं सिलेक्ट किया था तो हमें इस, हम इसे भी डिफ़ॉल्ट जो है वही रख देंगे, स्कीमा टाइप नहीं सिलेक्ट करेंगे। ओके, उसके बाद मीडिया रोबोट्स मेटा, हम इसे सब डिफ़ॉल्ट वैल्यू रख के सेव चेंजेस करेंगे। ओके, उसके बाद है हमारा पोस्ट टाइप प्रोजेक्ट्स, इसको भी सेम सेटिंग्स है जो कि हम पहले से ही यहाँ पे साइट टाइटल और सॉरी पेज टाइटल और साइट टाइटल है, ये हम वैसे ही रखेंगे। ओके, प्रोजेक्ट आर्काइव्स है जो कि प्रोजेक्ट्स, ओके ये अच्छे से हुआ है, ये हमने आई थिंक लास्ट वीडियो में या फिर इस वीडियो में जनरल सेटिंग्स में किया होगा। ओके, ये हम वैसे की वैसे रखेंगे। स्कीमा टाइप हमने सिलेक्ट नहीं किया था तो इसे हम डिफ़ॉल्ट रखेंगे। प्रोजेक्ट्स को हमें इंडेक्स करना है तो हम यहाँ पे कोई भी सिलेक्ट नहीं करेंगे और सीधा नीचे आके ये सेम ऑप्शन है जो कि हमने पेजेस और पोस्ट के लिए देखे थे। यहाँ पे सिर्फ एक एक्स्ट्रा ऑप्शन है जो कि थंबनेल फॉर फेसबुक। अगर आप कोई भी प्रोजेक्ट शेयर करते हो फेसबुक पर तो आपको अगर आपने कोई थंबनेल या फिर इमेज उस प्रोजेक्ट के लिए ऐड नहीं किया होगा तो आपको कौन सा इमेज दिखाना चाहिए फेसबुक पर, तो आप वो इजीली यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैं डिफ़ॉल्टली कोई भी एक सिलेक्ट करके रखता हूँ। ये जो फर्स्ट मेरा लोगो है मैं उसे सिलेक्ट कर दूंगा और सिंपली नीचे आके हम करेंगे सेव चेंजेस। ओके, तो ये हो गया। और नीचे है एस डब्ल्यू जनरेटर, मुझे इसके लिए कुछ करना नहीं है क्योंकि मैंने इसे इंडेक्स करना ही नहीं, तो मैं इसे सिंपली कर दूंगा नो इंडेक्स और सिंपली हम इसे सेव चेंजेस कर देंगे। ओके, तो उसके बाद हम आते हैं सीधा कैटेगरीज पे। एक्चुअली ये टैक्सोनॉमीज है, यहाँ पे पोस्ट क्यों लिखा है मुझे नहीं पता, ठीक है देखते हैं अभी कैटेगरीज में। ओके, कैटेगरीज का भी सेम है, जो कि कैटेगरी का टर्म होगा वो, वो यहाँ पे आएगा सेपरेटर, उसके बाद आएगा सीधा साइट नेम। ओके, ये, ये बिल्कुल हमें वैसे के वैसा रखना है। कैटेगरी आर्काइव्स रोबोट मेटा, इसे भी हम डिफ़ॉल्ट जो हमने रखा था वही रखेंगे as usual. Remove snippet data नहीं, हमें ये भी नहीं करना, ये नया ऑप्शन है इसमें, तो हम सीधा सेव चेंजेस करेंगे इसके लिए।
ओके, उसके बाद एक न्यू ऑप्शन है, वो है टैग्स, उसको हम क्लिक करेंगे। उसके लिए भी हमने सेम रखा है। ओके, इसे हम इंडेक्स कर रहे हैं। ओके नाइस। ओके, हम इसे फिर से सेव करेंगे। ओके, जो कैटेगरीज और टैग्स है वो लगभग सेम ही है। ओके, उसके बाद आता है प्रोजेक्ट। प्रोजेक्ट एक पोस्ट टाइप है, तो इसके लिए भी प्रोजेक्ट कैटेगरीज है। ये भी सेम ऑप्शंस है, इसे मैं कुछ नहीं करूँगा। प्रोजेक्ट कैटेगरीज और प्रोजेक्ट टैग्स, ये जो सेम हम वैल्यूज़ हमने कैटेगरीज और टैग्स को रखे थे वही सब वैल्यूज़ इसमें ऑलरेडी अवेलेबल है। तो हम सीधा जाएंगे नेक्स्ट सेटिंग्स पर, जो कि है साइट मैप सेटिंग्स। जो ये है इसे मुझे इंडेक्स करना ही नहीं है, तो मैं इसके सेटिंग्स भी नहीं करूँगा। तो सीधा हम जाते हैं साइट मैप सेटिंग्स पर। ओके, तो साइट मैप सेटिंग्स के लिए देखिए यहाँ पे आपको अपना साइट मैप मिल जाता है। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका साइट मैप ओपन हो जाएगा। ओके, यहाँ पे हर एक चीज़ के लिए साइट मैप दिया हुआ है। ये अलग इसके लिए है, मतलब ये पूरा वेबसाइट के लिए साइट मैप है। ओके, अभी images in site map, okay, ये ऑन रखना है आपको, ऑफ कोर्स इमेजेस चाहिए। ओके, मुझे फीचर्ड इमेजेस भी साइट मैप में ऐड करने हैं और इंडेक्स उनको होना है, तो मैं इसे ऑन कर दूंगा। अगर आपको कोई भी पोस्ट को एक्सक्लूड करना है कि वो इंडेक्स ना हो पाए, तो आपको सिर्फ यहाँ पे पोस्ट का आईडी डालना है। Okay okay, ping search engine, इसको आपको ऑन रखना है ताकि कोई भी आप अगर चेंज करते हो आपके साइट में तो सर्च इंजन को पता चल जाएगा कि आपने अपने वेबसाइट में कुछ चेंज किया है और वो आपके जो न्यू साइट मैप है उसको इंडेक्स करेगा। तो इसे हम सिंपली सेव चेंजेस कर देंगे। ओके, अभी जो ये नीचे के पोस्ट टाइप्स है, जो कि, जो कि अभी पोस्ट है, इन अभी हर एक का अलग अलग साइट मैप है। अगर आप एक ही अकेला ये जो मेन साइट मैप का लिंक है, अगर यही आप गूगल सर्च कंसोल में डालते हो तो कोई इश्यू नहीं है, बाकी के अगर आप नहीं डालते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जो फर्स्ट है वही आ जाएगा। देखिए जैसे कि अभी हम ये ओपन करते हैं तो देखिए इसके अंदर ही बाकी के सब साइट मैप्स अवेलेबल है, जैसे कि प्रोजेक्ट्स है, पेजेस है और पोस्ट का साइट मैप है। अगर मैं पेजेस पे क्लिक करता हूँ तो जितने भी पेजेस साइट मैप के अंदर है वो हमें दिखाई देंगे। देखिए ये जो पेजेस साइट मैप के अंदर है, तो अगर आपको चाहिए तो आप सिर्फ एक जो ये साइट मैप का लिंक है आप डाल सकते हो, या फिर अगर आप हर एक का अलग अलग डालना चाहते हो, जैसे कि पेजेस के लिए, पोस्ट के लिए, मीडिया के लिए। देखिए मीडिया के लिए अभी ऑफ है, अगर आपको इसको ऑन करना है, इसको साइट मैप में इंडेक्स करवाना है तो आप सीधा इसे ऑन कर देंगे। Okay, please note that attachment page, okay okay, इसको हम सेव चेंजेस करते हैं।
ठीक है, तो अभी मीडिया भी हमारा साइट मैप में आ जाएगा। प्रोजेक्ट्स के लिए अलग साइट मैप है, तो आई थिंक आप समझ गए हो। अगर आपको अलग-अलग साइट मैप्स डालने हैं तो आप वहाँ से डाल सकते हो। यहाँ से इजीली आपको जस्ट कॉपी करके सर्च कंसोल में पेस्ट करना है। अगर आपको पूरा एक साथ डालना है तो जनरल पे आ जाइए और आपको ये लिंक मिल जाएगा और आप वहाँ से पूरा साइट मैप डाल सकते हो। तो यहाँ पे सेम कैटेगरीज के लिए अलग साइट मैप होगा। इंक्लूड इन कैटेगरीज, आपको कैटेगरीज को साइट मैप में इंक्लूड करना है तो आप यहाँ से सिंपली ऐड ऑन कर सकते हो और देखिए आपके कैटेगरीज के लिए साइट मैप रेडी हो चुका है। ओके, अगर आपको इंक्लूड एम्प्टी टर्म्स, मतलब जिन पेजेस में या फिर जिन कैटेगरीज में पोस्ट या फिर कंटेंट नहीं है उनको भी इंक्लूड करना है तो आप यहाँ से सीधा ऑन पे क्लिक करेंगे तो वो इंक्लूड हो जाएगा। तो मैं इसे ऑफ कर दूंगा और मुझे साइट मैप में कैटेगरीज नहीं डालने हैं अभी के लिए, तो मैं इसे ऑफ कर दूंगा और इसे हम करते हैं सेव चेंजेस। तो सेम गोज विथ टैग्स, मैं भी इसे मैं कोई चेंज नहीं करूंगा। Project categories also same and project tags also same. और ये ऑप्शन हालांकि हम इसे देख ही नहीं रहे हैं। ओके, तो अभी हम सीधा जाते हैं नेक्स्ट ऑप्शन पे जो कि रोल मैनेजर है। ओके, अभी रोल मैनेजर क्या करता है, अगर आपके वेबसाइट पे और भी अदर एडिटर है या फिर ऑथर्स है या फिर कंट्रीब्यूटर्स है, अगर उनको भी आप इनमें से कोई भी ऑथर ऑथराइजेशन देना चाहते हो, हालांकि अभी देखिए अभी एडिटर है, अगर आप चाहते हो कि एडिटर ये मेटा टाइटल, मेटा और टाइटल्स की सेटिंग करे या फिर जनरल सेटिंग्स करे, तो आप उनको यहाँ से सीधा चेक करके आप उनको ये परमिशन दे सकते हो। अदरवाइज जो एडमिनिस्ट्रेटर रहेगा उसको ही पूरे परमिशंस होंगे। तो अगर आपको चाहिए कि एडिटर या फिर ऑथर इनमें से कोई चीज़ की परमिशन हो उनको, तो आप यहाँ से सीधा इनको चेक करके यहाँ पे आके अपडेट कैपेबिलिटीज़ कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे कुछ चेंज नहीं करूँगा, ये जैसे है मैंने एडमिनिस्ट्रेटर को सब परमिशन दिए हुए हैं, मैंने नहीं मतलब Rank Math में दिए हुए हैं, तो हम जैसे डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स है वैसे ही रख देंगे। उसके बाद हम आते हैं 404 मॉनिटर पे। तो यहाँ पे देखिए जो जो 404 नॉट फाउंड पेजेस है, हालांकि अभी देखिए ये 404 नॉट फाउंड पेज है, इस, इसको किसी ने तो भी सर्च किया होगा तभी यहाँ पे एक हिट आया है। तो अभी मैं इसको फिर से सर्च करता हूँ, वही लिंक को यहाँ पे मैंने पेस्ट किया और देखते हैं रिजल्ट क्या आता है। देखिए रिजल्ट आया है पेज नॉट फाउंड, देखिए नो रिजल्ट फाउंड। तो अभी मैं वापस आके अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो अभी यहाँ पे हमें दो दिखेगा।
ओके, देखिए यहाँ पे दो आया है, मतलब अभी क्या हो रहा है, आपको पता चल रहा है कि आपके पेज पे कोई तो ऐसा पेज है जहाँ पे विजिटर्स विजिट कर रहे हैं पर वो पेज नॉट फाउंड है। तो आपको क्या करना है, उस पेज को रिडायरेक्ट करना है। ओके, यहाँ से आपको चाहिए तो आप क्लियर लॉक करके ये सब डिलीट हो जाएगा। तो अभी हमको क्या करना है कि ये जो लिंक है ना, मुझे रिडायरेक्ट करके सीधा मुझे डालना है होम पेज पे या फिर कॉन्टैक्ट पेज पे या फिर अबाउट पेज पे, आपके ऊपर है आपको किस जगह उसको भेजना है। तो सपोज हम जाते हैं, अभी रिडायरेक्ट करने के लिए ऑप्शन है, यहाँ से आप रिडायरेक्ट कर सकते हैं या फिर रिडायरेक्शन, देखिए यहाँ पे लिंक है, मैंने पहले बताया था आपको कि हम ये जब रिडायरेक्शन की सेटिंग आ जाएगी तब आप रिडायरेक्शंस देखेंगे। तो मैं क्लिक करता हूँ रिडायरेक्शंस में। ओके, देखिए यहाँ पे कोई भी रिडायरेक्शन अभी अवेलेबल नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, जो ये लिंक है उसको हम रिडायरेक्ट करके होम पेज पे डाल देंगे। ओके, तो मैं वापस आ जाता हूँ यहाँ पे और इसे करता हूँ ऐड न्यू रिडायरेक्शन। ओके, यहाँ पे आपको सोर्स यूआरएल डालना है। सोर्स यूआरएल मतलब कि ये यूआरएल, ये मैं पूरा कॉपी करूँगा और यहाँ पे पेस्ट करूँगा। यहाँ पे एग्जैक्ट ही रखेंगे हम। ओके, उसके बाद डेस्टिनेशन यूआरएल डालना है कि ये रिडायरेक्ट होके कौन से पेज पे जाना चाहिए। तो मैं चाहता हूँ कि ये होम पेज पे जाए, हम इसका लिंक कॉपी करेंगे और उसके बाद डेस्टिनेशन यूआरएल पे पेस्ट करेंगे। ओके, बाकी के हम डिफ़ॉल्ट ऑप्शन ऐसे ही रखेंगे और उसके बाद क्लिक करते हैं ऐड रिडायरेक्शन पर। ओके, देखिए अभी हमारा एक न्यू रिडायरेक्शन ऐड हो चुका है और इस पर कोई हिट भी नहीं है अभी तक। तो अभी हम क्या करते हैं, ये पेज पे आते हैं और इसे करते हैं रिफ्रेश। देखिए ये पेज डायरेक्टली अभी जा रहा है होम पेज पे, तो no more 404 not found error. Okay, तो अभी हम यहाँ पे आके अभी मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो अभी हमें शायद से हिट, ओके देखिए यहाँ पे हिट आ गया 1। ओके, तो आई होप आपको ये समझ आया होगा कि 404 और रिडायरेक्शन को हम कैसे ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। तो आपके यूज़र को कोई भी 404 नॉट फाउंड पेज नहीं मिलेगा आपके वेबसाइट में। तो नेक्स्ट सेटिंग्स पर जाते हैं जो कि सर्च कंसोल है, उस पर हम क्लिक करते हैं। ओके, इसमें सर्च कंसोल में ये डेटा दिखा रहा है हमें, हमारे वेबसाइट का कितने क्लिक्स है, इंप्रेशंस कितने हैं, क्लिक थ्रू रेट कितना है, एवरेज पोजीशन क्या है, कीवर्ड्स टोटल कितने यूज़ हुए हैं और टोटल पेजेस कितने हैं। ओके, अच्छा है, आपको सर्च कंसोल में जाने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको यहाँ से सब डेटा मिल रहा है। ये एक्चुअली सर्च कंसोल में से, गूगल सर्च कंसोल में से ही आपका ये पूरा डेटा लिया जा रहा है यहाँ पे। ओके, नाइस। नेक्स्ट है सर्च एनालिटिक्स, हम यहाँ पे क्लिक करते हैं।
ओके, यहाँ पे आपको कीवर्ड्स मिल जाएंगे, उस पर क्लिक्स कितने हैं वो मिल जाएंगे, इंप्रेशंस मिल जाएंगे, क्लिक थ्रू रेट क्या है और उनकी एवरेज पोजीशन क्या है आपको मिल जाएंगी। तो अभी तो मेरी वेबसाइट पूरी न्यू है और मैंने उस पर कुछ SEO भी नहीं करा है, तो इसलिए रैंकिंग और जो इम्प्रेशन और क्लिक्स है वो बिल्कुल बकवास है। तो इन फ्यूचर रिजल्ट कुछ अच्छे होंगे। तो अभी नेक्स्ट हम आते हैं कीवर्ड ट्रैकर पर। ओके, इसको लिखा है कमिंग सून, तो आई थिंक ये कुछ नेक्स्ट अपडेट में आ जा सकता है, तो देखते हैं। तो नेक्स्ट ऑप्शन है SEO एनालिसिस। ओके, ये start site wide analysis. Okay, अभी ये क्या है मुझे भी नहीं पता, तो हम क्लिक करके देखते हैं start site wide analysis. Okay, ये वेबसाइट को एनालिसिस कर रहा है अभी। ओके, तो अभी एनालिसिस करके उसने हमें SEO स्कोर दिया है जो कि अभी है 78 आउट ऑफ 100। उसके बाद यहाँ पे पास टेस्ट दिया है जो कि 35 में से हमें 626 है। उसके बाद वार्निंग्स है यहाँ पे और फेल टेस्ट भी है। ओके, यहाँ पे प्रायोरिटीज़ दिए हैं कि atomic updates, atomic updates are not enabled on your site, click here to activate it now. अगर आप यहाँ से एनेबल ऑटो अपडेट करते हो तो आपके जो प्लगइन्स है, थीम्स है, जो वो ऑटो अपडेट होते जाएंगे। आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि आप वेबसाइट पर आओ और उसको ऑटो अपडेट करो। तो मैं यहाँ से सीधा उसको एनेबल ऑटो अपडेट कर दूंगा। ओके, आई थिंक ये Rank Math का ही था, सॉरी, ये आई थिंक Rank Math को ही ऑटो अपडेट करता जाएगा, बाकी के प्लगइन्स और थीम को नहीं करेगा, सॉरी इसके लिए। तो अभी हम नीचे देखते हैं और क्या क्या ऑप्शंस हैं। Common keywords, here are the most common keyword we found on your website, WordPress website, business development online, will optimization, no looking speed. Okay, तो ये कॉमन कीवर्ड्स है और यहाँ पे आपको दिया हुआ है ग्रीन में कि ये आपका ठीक ठाक है, कुछ इसमें प्रॉब्लम नहीं है। हम नीचे स्क्रॉल करते हैं, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। देखिए यहाँ पे फोकस कीवर्ड का प्रॉब्लम है। There are 5 pages and 2 projects with no focus keyword set. तो ऐसे 5 पेजेस है और 2 प्रोजेक्ट्स है जिसके लिए हमने फोकस कीवर्ड नहीं सेट किया है। तो बाद में है post title missing focus keyword, ऐसे 9 पेजेस है जिसमें हमने फोकस कीवर्ड डाला हुआ नहीं है, तो ये हमें एरर बता रहा है यहाँ से। ओके, तो यहाँ से और भी एडवांस SEO के ऑप्शंस है। आपका गूगल में ऐसा सर्च रिजल्ट दिखेगा, ये ऐसा दिखेगा सेकंड सर्च रिजल्ट। ओके, उसके बाद आपका मोबाइल पे कैसा लुक आएगा वो यहाँ पे दिख रहा है। उसके बाद कैनोनिकल यूआरएल, ये मेरा जो वेबसाइट का यूआरएल है वो सिंपली आ रहा है, इसे हमने कुछ नहीं करना है। उसके बाद ओपन ग्राफ में एक एरर है, some open graph meta tags are missing. Okay, इसे हम देखेंगे बाद में। Okay, image headers are expired. Okay, minify JavaScript, minify CSS.
ओके, और इसमें बहुत सारे एरर है, थोड़े बहुत तो है। ओके, तो ये एरर कैसे सॉल्व करते हैं हम इसके लिए एक अलग वीडियो बनाएंगे। अगर इसमें हम सॉल्व करने बैठे तो ये एक दो घंटे की वीडियो आराम से बन जाएगी। तो हम सीधा अभी ऊपर स्क्रॉल करके नेक्स्ट सेटिंग्स देखते हैं क्या है। यह है status and tools. Okay, I think इतना सेटिंग्स काफ़ी है, यहाँ पे हमको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो हम सीधा अभी आते हैं डैशबोर्ड पर। ओके, तो ये थी rank math SEO plugin की सेटिंग्स। तो आई होप कि आपको सेटिंग्स समझ आई होगी। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, या फिर आप मुझे फॉलो करो इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पर, और वहाँ पे आप मुझे क्वेश्चंस पूछ सकते हो, मैं आपको वहाँ पे भी हेल्प कर दूँगा। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। सो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि हम एक पर्टिकुलर पोस्ट का SEO कैसे कर सकते हैं यूजिंग Rank Math. हमने Yoast SEO भी यूज़ किया था पहले, तो अभी हम Rank Math पे शिफ्ट हुए हैं। और Rank Math पे शिफ्ट होने का रीज़न है जो कि बहुत सारे रिव्यूज़ है जो कि Rank Math की तरफ जा रहे हैं, और उन्होंने कहा है कि Rank Math ज़्यादा फीचर्स प्रोवाइड करता है। हालांकि कीवर्ड्स में भी Rank Math हमें I think five keywords add करने का प्रायोरिटी देता है। और दूसरी तरफ देखा जाए तो अगर हमें योस्ट में ज़्यादा कीवर्ड ऐड करने हैं तो हमें उनका प्रीमियम पैकेज बाय करना होगा। तो Rank Math ये आपको फ्री में प्रोवाइड कर रहा है, तो अच्छा है। अगर आप चाहो तो आप सीधा Rank Math पे शिफ्ट हो सकते हो। मैं अभी शिफ्ट हुआ हूँ। अभी देखते हैं इसका review. I think one to two months में हमें पता चल जाएगा कि ये प्लगइन कैसा वर्क कर रहा है। जैसे ही मुझे कुछ रिजल्ट्स मिलने लगेंगे तो मैं इसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा कि आपको ये यूज़ करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपने इसका पहला पार्ट नहीं देखा है तो आप ज़रूर जाके देखिए। So thank you for watching video. Please like, share and subscribe. See you in a next video. Thank you.